गूड मॉर्निंग एब्रिवान सब कैसे हैं आज जोगी ने चुटी लिया है तो हम लोग ब्रेकफास्ट करने के बाद चुटी को इटिलाइस करने के लिए हम लोग पहुच गए होम डीपो और हमारा जो थर्ड फ्लोर है थर्ड फ्लोर का जमीन जो फ्लोर है वो इंस्टाल क करके जाएगा और सेकेंड है कार्पेटिंग करना कार्पेटिंग मुझे पसंद नहीं है क्योंकि आप जितना भी वैक्यूम करो वह डस्ट रही जाता है और थर्ड टाइल्स लेकिन टाइल्स में बहुत थंड लगती है मेरे को और फॉर्थ है वाइनल जो वाइनल हम लोग खुद से लगा सकते हैं जब पीशे में ग्लू है ग्लू का स्टिकर उठाकर फ्लोर पे चिपक देने का है तो हम लोग वही देखने गए थे होम डिपो में देखें ऑनलाइन पर हम लोग देखे हैं लेकिन अपने आखों से देखना अलग ही बात है और वही देखने के हमारे पीछे में जो चोटा सा फिश पॉंड है उसमें लगा रहता है और इसको हम लोग हर टू इक्स में पानी से साप करती हूं और यह जो फॉंटन है बहुत ही इंपॉर्टेंट है साप करना क्योंकि इसे से ही एर सरकुलेट होती है पानी में और उसमें जो फिश मचलिय पानी से पॉरा साप कर लिया है उसके बाद जो यह बॉक्स है बॉक्स के उपर में बहुत सारे काई थी तो उसको मैं स्क्राबर से साप कर दी ही और अब देखे पूरा री इंस्टॉल हो गया है और अब इसको जाके पॉंड में लगाना है देखे हमारे पीछे का कितना सुन्दर नजारा है फॉल में इधर पे सब हरी पत्या इसी तरह से रेड या यलो हो जाती है और उसी के साथ ही देखे कहां से तो चुड़िया भी आके बैठ गई है तो मुझे बहुत ही खुपसरा सा नजारा लग रहा था तो मैंने सोची क्य अब जोगी ने पॉंड के उपर में जितने सारे पत्या है वो पत्या निकाल रहा है और निकालने के बाद पॉंड के काम खत्म होने के बाद इधर पे जितने परगोले पे जितने सारे फरनीचर से मैं इसको अब गराज के अंदर में अच्छे तरह से तैग लगा कर रख दूँगी क्योंकि स्नू में खराबना हो जाए लास्ट येर मैंने ये सब फरनीचर बाहर पी रख दी थी औ और इसमें देखी फरनीचर में सब रस्ट गिर गया है और इसके लिए मुझे और एक्स्ट्रा काम करना पड़ेगा नेक्स समर में मैं इन सभी फरनीचर को फिर से पेंट करके यूज कर सकती हूँ क्योंकि बहुत सारा क्या बलते रस्ट हो गया देखने में खराब लग रह पर लॉन मोईंग और स्नो ब्लोवर रहता था तो मैं उन दोनों को बाहर पर रखकर यह सब फरनीचर अंदर में रखी हूँ तय करके रखी हूँ और अब देखने में भी अच्छा लग रहा है और यह सेफ भी रहेगा विंटर से उसके बाद मैंने वह सब फरनीचर तय कनेकशन रहने के वज़ाने के वाजसे से वह से जय्सक्य एक बत्रतार जैसे है उसां करदा जितने सारे गंद फरने डगी लगे लगी आथी है वह अच्छे तरह से वह सब कर लेता है यह तो मेरे का अब 21 started आप अपना कार अपना कार साफ कर लेगा और मैं इधर से अंदर पे चले गही हूं दुपर का खाना बनाने के लिए आज सिंपल सा खाना बनाऊंगी स्ट्रिप राइस एक बॉयल एंड बॉयल पोटेटो और दाल और कल का गोवी का सबजी था तो वही सबजी और बनाऊंगे निए वही स उसके बाद हम लोग अर्मानी को स्कूल से पिक करने के लिए गई थी और पिक करने के बाद अभी देखे अब शाम का मैं क्लिप दे रही हूं रात को मैंने चाइनीज बनाई थी और उसमें नूडल्स था और चिले चिकन खाने के लिए मुझे बहुत ही दिल कर रहा था यह चिले चिकन शरफ टरांटो में मिलता है बफेलो में मिलता नहीं है तो अभी तो आप आवर्स ड्राइप करके आप चिले चिकन लेकर आएं शायद कभी बॉर्डर पे भी बंद भी कर सकता है तो क्यों ना घड़ बही बनाओ टेस्ट बहुत ही अच्छा था और इसी तरह से मैंने चिले चिकन बनाई हो करके यह बॉनलेस थाई चिकन है इसमें जितना मसाला एट की हूँ मैंने ड्रिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख रही हूँ आप लोगों देखना है तो देख लीजेगा प्लीज मेरे पास ब्रेल प्रेपर नहीं था तो मेरे पास ये रेड है ये रेड में लिख रही हूँ अब इसमें कॉर्ण स्टाच एड करती हूँ ये फाइन लोग वेजिटबल जादा हो गया है thank you so much for watching bye for now